बैंक से रुपए निकालने वाले तीन लोग बने बदवाशों के शिकार, मनगमा में एक वा महऑ गंज में दो घटनाओं को दिया गया अन्याम которого CCTV कैमरे में कैध हुए आरूपी आपको बताते कि बदमाशों ने गुरुवार को बैंक से रुपए निकालने वाले तीन लोगों को अपना शिकार बनाया है बाइक की डिग्गी में रखे रुपए निकाल कर वो चम्पत हो गए महुगंज में दो और मनगावा में एक व्यक्ति को अपना निशाना बनाया तीनों घटनाओ की शिकायत थाने में दर्ज करवा दी गई है लेकिन बदमाशों का कोई पता नहीं चल पाया है बदमाश CCTV कैमरे में कैद हुए हैं जिनकी पुलिस पहचान करने का प्रयास कर रही है मनगवा कस्बे में बदमाशों ने दिनदार एक सिक्षक को अपना निशाना बनाया सिक्षक बैजनात प्रजापती ने गुरुवार को बैंक से 40,000 रुपए निकाले थे जिसे उन्होंने अपने बैग में रख दिये थे अपने पास रखने से पहले 10,000 रुपए भी उन्होंने साथ भी बैग में रख दिये थे उसे डिगगी में रखकर एक व्यक्ति को देने के लिए जा रहे थे मनगवा कसमे में इस्तितेक दुकान के सामने उन्होंने अपनी गारी खड़ी कर दी और बदमाशों की इरादे उसे अंजान दुकान के अंदर चले गए इस दौरान बड़ी सफाई से बाइक में सवार होकर आये दो की संख्याम बदमाशों ने बैग निकाला और चंपत हो ग दो बदमाश पीडित के पीछे पीछे बाइक में सवार होकर आये और बैग निकाल कर चंपत हो गए आशन का जताई जा रही है कि बदमाश बैंक से ही उनका पीछा कर रहे थे और जैसे ही वे गाड़ी खड़ी करके दुकान के अंदर गए तो उन्होंने रुपए पार कर सिसी टीवी कैमरे में बदमाशों की अभी तक पहचान नहीं हो पाई है पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है थाना प्रभारी के पित्र पाठी ने बताया कि पीडित ने गाड़ी से बैक चोरी होने की शिकायत की है जिस बर बदमाशों की तलास की जा रही है इसी कड़ी मे मौगंज में भी बदमाशों ने दो घटनाओ को अंजाम दिया है इंदमाणी प्रसाद पांडे निवासी उधव पुर्वा गुरुवार को इंडियन बैंक शाका मौगंज से 10,000 रुपए निकाले थे जिसे मोटर साइकल की डिगी में रखकर हुए अपने घर जा रहे थे अस्पताल के समीब वे दवाई लेने के लिए रुके तभी बदमाशों ने पलक जपकते ही डिगी खोल कर उसमें से बैक पार कर दिया जिसमें 10,000 रुपए पास्ट बो काधार कार सही तरने दस्ता बेज रखे हुए थे आराम से बदमाश घटना को अंजाम देकर निकल ग बदमाशों का शिकार हुए दोनों पीडितों ने थाने पहुंच कर घटना की शिकायत दर्ज कर आई है पुलिस ने उन से आवेदन लेकर चलता कर दिया पीडितों के मुताबिक जिस समय बैंक से पैसा निकाल रहे थे तो वहाँ दो बदमाश मो बांदे हुए बैठे थे आशंका चत्राई जा रहे है कि उन्होंने पीचा कर इस घटना को अंजाम दिया है प्रस्तो था इस संब्ध में एडिशनल S.P. शिवकुमार वर्मा से प्राप जानकारी क्यांच कर दो आए हैं उसके CCTV फूटीजे मिल गया है और उसको बैक की जो डिगगी होती ना मटर साइकरी की डिगगी उसको पैसे रखे तो निकाल की ले गया है तो इसमें परकण पंजिबद कर लिया है और जो चोर है उनकी भेंचान और उनकी तलास जारी है पचास जार के आसका हम बता रहा है